शेरनगर की हारी सिंग हाई स्ट्रीट में रविवार को एक करनेटवी स्पोर्ट में एक बसूर की मोथ होगे जबकि कई महिलाओं सहित 23 अनिक खायल होगे अदेम कश्मीर रेंज के पुलीस उपमहा निरक्षक सुरीजित कुमार ने खतना स्टल पर पतरकारों से बात करते हुए कहा है कि अमीरा कदल में शेरनगर के पास व्यस्त स्थान पर एक गन्नीट फैंका गया आपको बता दे कि साथी साथ कहा कि एक बजूर्ग व्यक्ति की मोथ हो गई है और जबकि एक पुलीस कर्मी सहित 23 अनिक खायल होगे एक सवाल के जवाब में डियाईजि ने कहा है कि ये सुरक्षा में कोई चूक नहीं है क्योंकि एक पुलीस कर्मी भी घायल हो गया है सांबा के विजेपूर में पीडीपी पार्टी के द्वारा एक मासिक बैठक की गई आपको बता दे कि इसमें जिलापर्धान हरमिश सिंग सलाथिया ने जो है इसकी देख रेकी और इस दोरान लोगों ने अपनी समस्याओं को जिलापर्धान के समक्ष रखा साथी साथ उन्होंने समस्याओं को हल करने के लिए उन्हें पूनरोप से आश्वस्त किया है साथी साथ वहीं उन्होंने कहा कि 22 मार्च को विजेपूर में होने वाली रैली को कामयाब करने किया जाए डिरेक्टर हेल्थ कश्मीर की तरफ से ये साथ कर दिया गया है कि जिस तरीके से बोन जॉइंट अस्पताल के अंदर आग लगने के कारण सभी सविसिस को रोक दिया गया था जिसके चलते वहाँ पर उमीद की जा रही ही थी कि जल्द ही सभी सविसिस को शुरू किया जाएगा तो अब उन्होंने बता दिया कि और्थोपेडिक ओपरेशन जो है वो एक बार फिर शुरू कर दिये हैं कश्मीर में 15 साल बाद आतंक्यू के पास तरल रसाइनिक विस्पोर्ट पहुंचने की आशंका है पिछल दिनों अंदराश्ट्र सीमा के अर्निय सेक्टर में मिले इस रसाइनिक विस्पोर्ट के तीन बोतलों को जांच के लिए प्रयोकशाला भेज दिया गया है जमो कश् कश्मीर में हालात प्रतेक मानक के अधार पर पहले से कहीं जादा शांत एफसा मानने हैं हमारा मकसद कश्मीर में शांती को स्थाई बनाना है सफेद पोश आतंकी अब नाबालिकों को अपने नापाक मनसूबों को अंजाम देने के लिए बली का बकना बना रही है जमो कश करीब दो लाख अब्यार्थी बैठे जिनों ने ये परिक्षा दी। के अनुरोध है कि वे संगलन गूगल फॉर्म में निहत विवरन ततकाल अधार पर बरें। भारत के केंद्री ओशदी प्राधिकरन की विशेशकों की एक टीम ने सिरम इंसिट्यूट द्वारा बनाएगी करोना वेक्सिन कोवेक्स के तीसरे चरन के क्लिनिकल ट्रायल के वेक्सकों को बूस्टर डोस के रूप में लगाने की अनुमती देने की सिफारिश की है। रविवार को अधिकारिक सूत्रों के द्वारा ये जानकारी सांज़की गई।